नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
नीट और जेईई एग्जाम रद्द कराने की मांग जोर पकड़ लिया है। कई छात्र सोशल मीडिया पर नीट और जेईई एग्जाम रद्द कराने के लिए ऑनलाइन पिटीशन अभियान शुरू कर दिया है। वहीं दूसरी तरफ कई राज्यों के मुख्यमंत्रियों ने भी केंद्र सरकार से रद्द करने की अपील की है। इसी बीच केंद्रीय शिक्षा मंत्री रमेश पोखरियाल का बड़ा बयान आया है। उन्होंने कहा है कि छात्रों की सुविधा को देखते हुए जेईई के सेंटर 570 से बढ़ाकर 660, जबकि नीट के लिए 2546 से बढ़ाकर 3842 कर दिया गया है। उन्होंने कहा कि छात्रों को पसंद के सेंटर दिए गए हैं। आगे उन्होंने कहा कि कुल आठ लाख अंठावन हज़ार कैंडिडेट्स में से साढ़े सात लाख जेईई के, जबकि नीट के पंद्रह लाख संतानवे हज़ार में से तेरह लाख ने एडमिट कार्ड डाउनलोड कर लिया है। इससे पता चलता है कि छात्र किसी भी कीमत पर परीक्षा कराना चाहते हैं। बंगाल की खाड़ी के उत्तर पश्चिम में बना कम दबाव का चक्रवाती क्षेत्र पश्चिम बंगाल और उड़ीसा के ऊपर बना हुआ है। इसका असर रांची समेत कई क्षेत्रों में दिख रहा है। भारी बारिश के कारण जनजीवन अस्त व्यस्त हो गया है। लोगों को अपने दैनिक कार्यों के लिए दिक्कतें का सामना करना पड़ रहा है। मौसम विभाग ने चेतावनी जारी कर बताया है कि किसानों के खेतों में काम करने जाने से बचना चाहिए। वज्रपात की स्थिति में सुरक्षित स्थान पर शरण ले। झारखंड में 100 यूनिट फ्री बिजली के साथ सब्सिडी भी मिलती रहेगी। झारखंड सरकार उपभोक्ताओं को 100 यूनिट बिजली फ्री भी देगी, जबकि सब्सिडी का लाभ पूर्व की तरह ही मिलेगा। इसका प्रस्ताव तैयार हो गया है। मंजूरी के लिए इस प्रस्ताव को कैबिनेट में लाया जाएगा। वहां से स्वीकृति मिलने के बाद इस प्रस्ताव को झारखंड राज्य विद्युत नियामक आयोग के पास भेजा जाएगा। सूत्रों का कहना है कि आयोग में टैरिफ की प्रक्रिया अंतिम चरण में है। सितंबर के पहले हफ्ता में टैरिफ की घोषणा की जाएगी। संभवतः उसी दिन 100 यूनिट फ्री बिजली देने की घोषणा होगी। झारखंड में आज तेरह सौ पैंसठ नए संक्रमितों की पुष्टि हुई, जो रांची से तीन सौ अंठावन, पूर्वी सिंहभूम एक सौ तिरसठ, गढ़वा एक सौ नौ, रामगढ़ छियानवे, साहिबगंज अठासी, कोडरमा अस्सी, गिरिडीह चौंसठ, हजारीबाग सैंतालीस, लातेहार चौवालीस, धनबाद छत्तीस, बोकारो तैंतीस, चतरा छब्बीस, देवघर व दुमका से बीस बीस, गोड्डा पंद्रह, गुमला अट्ठाईस, जामताड़ा तेईस, खूंटी अठारह, लोहरदगा सत्रह, पाकुड़ आठ, पलामू सत्ताईस, सरायकेला बाईस, सिमडेगा दस और पश्चिमी सिंहभूम से तैंतालीस मिले हैं। झारखंड में कुल संक्रमितों की संख्या चौंतीस हज़ार छः सौ छिहत्तर है, जबकि तेईस हज़ार एक सौ उन्नीस लोग स्वस्थ हुए और तीन सौ सतहत्तर की मृत्यु हुई। भारत में कुल संक्रमितों की संख्या तेईस लाख चौरासी हज़ार पाँच सौ पचहत्तर है, जबकि पच्चीस लाख तिरासी हज़ार तिरसठ लोग स्वस्थ हुए और इकसठ हज़ार छः सौ चौरानवे की मृत्यु हुई। भारत में नए केस छिहत्तर हज़ार आठ सौ छब्बीस मिले हैं, जबकि उनसठ हज़ार छः सौ बीस लोग स्वस्थ हुए। गुरुवार को 10 संक्रमित की मौत हुई है, जो जमशेदपुर से छः, रामगढ़ से दो, धनबाद से एक, लातेहार से एक की मौत हुई है। राज्य में 633 मरीज स्वस्थ भी हुए हैं। एक्टिव केस इस प्रकार हैं: रांची इकतीस सौ बयालीस, पूर्वी सिंहभूम बाईस सौ तेरह, धनबाद सात सौ संतानवे, हजारीबाग चार सौ अंठानवे, रामगढ़ चार सौ तिरपन, बोकारो तीन सौ पचास, पश्चिमी सिंहभूम तीन सौ उनचास, कोडरमा तीन सौ अड़तीस, लातेहार दो सौ इक्यानवे, गढ़वा दो सौ पचासी, गिरिडीह दो सौ अड़सठ, साहिबगंज दो सौ सड़सठ, सरायकेला दो सौ तिरपन, पलामू दो सौ पैंतालीस, खूंटी एक सौ तिरानवे, गुमला एक सौ पचासी, देवघर एक सौ बासठ, सिमडेगा एक सौ तिरपन, दुमका एक सौ सैंतालीस, चतरा एक सौ छत्तीस, लोहरदगा एक सौ उन्नीस, जामताड़ा एक सौ छः, पाकुड़ तिरासी, गोड्डा से सैंतालीस मरीज एक्टिव हैं। मनरेगा कर्मियों से वार्ता एक को होगी। राज्य सरकार ने मनरेगा कर्मियों को वार्ता के लिए बुलाया है। ग्रामीण विकास मंत्री आलमगीर आलम ने कहा है कि मनरेगा कर्मी का हड़ताल खत्म कराने का प्रयास होगा। मंत्री ने कहा कि मनरेगा कर्मियों की हड़ताल से काम में रुकावट नहीं आई है, लेकिन बेहतर तरीके से पूर्व की तरह काम हो, इसके लिए उनसे बातचीत की जाएगी। हमारी प्रयास होगी कि मनरेगा कर्मी हड़ताल तोड़ दे और काम पर लौट जाए। उनकी जो भी जायज़ मांग है सरकार उन्हें जरूर पूरा करेगी। पूर्वी सिंहभूम में बाढ़ से बेहाल, सीएम ने लिए एक्शन। पूर्वी सिंहभूम जिला के कई इलाके बाढ़ से बेहाल हो गए हैं। बहरागोड़ा प्रखंड के एक गांव के 27 परिवार का घर पूरी तरह से पानी में डूब गया। इनके पास खाने पीने का भी कोई सामान नहीं बचा है, रहने की जगह नहीं है। वहीं जमशेदपुर के भुइयाडीह कल्याण नगर इलाके में नदी का जल स्तर बढ़ने के बाद लोग घबराए हुए हैं। आपको बता दें कि मुख्यमंत्री hemant soren को फोटो और वीडियो शेयर करके जानकारी दी गई है। ट्वीट पर लोगों को हो रही दिक्कतों के बारे में जानकारी मिलते ही मुख्यमंत्री hemant Soren एक्शन में आ गए। उन्होंने पूर्वी सिंहभूम के उपायुक्त को आवश्यक कार्रवाई के निर्देश दिए हैं। प्लाज्मा मैनेजमेंट पोर्टल की होगी शुरुआत, प्लाज्मा डोनेट करने की अपील। संक्रमित मरीजों के इलाज के लिए रांची के रिम्स में हुई शुरू प्लाज्मा थेरेपी से मरीज ठीक हो रहे हैं। इसके मद्देनजर रांची जिला प्रशासन एवं रिम्स के संयुक्त प्रयास से प्रतिरक्षक the saviour नाम से प्लाज्मा डोनेट अभियान चलाया जा रहा है, जिसके तहत संक्रमण से ठीक हो चुके मरीज को प्लाज्मा डोनेट के लिए प्रेरित किया जा रहा। वहीं डीसी के निर्देशानुसार जल्द ही एक प्लाज्मा मैनेजमेंट पोर्टल की भी शुरुआत की जाएगी। कर्मा महापर्व को लेकर केंद्रीय सरना समिति ने तीन दिन के राजकीय अवकाश की मांग की। कोरोना वायरस को देखते हुए वर्ष 2020 में कर्मा महापर्व सादगी के साथ मनाया जाएगा। राजधानी रांची में केंद्रीय सरना समिति के केंद्रीय अध्यक्ष बबलू मुंडा की अध्यक्षता में हुई बैठक में मुख्य पाहन जगलाल पाहन ने कहा कि कोरोना संक्रमण को देखते हुए इस वर्ष पारंपरिक धार्मिक विधि विधान एवं रीति रिवाज के साथ सादगीपूर्ण महापर्व मनाया जाएगा। राज्य के युवा रोजगार की आस में पिछले तीन वर्षों से इंतजार कर रहे हैं। वर्षों से सरकार से ये सभी अभ्यर्थी रिजल्ट निकालने की गुहार लगा रहे हैं। बता दें कि झारखंड कर्मचारी चयन आयोग ने आठ हज़ार से अधिक बहाली पिछले तीन वर्षों से नहीं निकाल पाया है। आयोग नियोजन नीति नहीं होने का कारण बताकर सभी बहाली रोक दी है, जबकि अभ्यर्थियों का कहना है कि न्यायालय ने स्पष्ट कहा है कि चयन व नियुक्ति में किसी प्रकार की कोई रोक नहीं है। बता दें कि हाई स्कूल शिक्षा की परीक्षा दो वर्ष पहले ली गई थी, जबकि पंचायत सचिव की परीक्षा तीन वर्ष पहले। वहीं उत्पाद सिपाही की परीक्षा आयोजित किए एक वर्ष का समय गुजर गया है। इन अभ्यर्थियों के समर्थन में कई विधायक नेता इनके साथ खड़े नजर आ रहे हैं। इनमें भाजपा विधायक दल के नेता बाबूलाल मरांडी, विधायक बंधु तिर्की सहित अन्य विधायकों ने मुख्यमंत्री को पत्र लिख इन बहालियों को शीघ्र पूरा कराने की मांग की है।
सैलून और पार्लर खोलने की मांग। झारखंड प्रदेश प्रोफेशनल कांग्रेस के अध्यक्ष आदित्य विक्रम जायसवाल ने झारखंड सरकार के वित्त और खाद्य आपूर्ति मंत्री रामेश्वर उरांव को पत्र लिखकर छह माह से बंद सैलून व पार्लर खोलने की मांग किया है। उन्होंने पत्र के माध्यम से बताया कि राज्य में सैलून व ब्यूटी पार्लर अब तक बंद रहने से करीब पैंसठ हजार लोगों को आर्थिक संकट का सामना करना पड़ रहा है। रामगढ़ में होमगार्ड के चयनित अभ्यर्थियों का मेडिकल जांच शुरू। रामगढ़ जिला में होमगार्ड के चयनित अभ्यर्थियों का मेडिकल शुरू हो गया है। गुरुवार को डीयू मिशन प्राइमरी स्कूल परिसर में पहले दिन गोला प्रखंड में चयनित चौवालीस अभ्यर्थियों का चिकित्सीय जांच विभागीय स्तर पर किया गया। डीसी संदीप सिंह ने बताया कि प्रखंड वार्ड ग्रामीण एवं शहरी क्षेत्र में उपलब्ध रिक्तियों के विरुद्ध अंतिम रूप से चयनित अभ्यर्थियों जिनका आवासीय सत्यापन अनुमंडल पदाधिकारी कार्यालय के स्तर पर हो चुका है। देवघर में मनरेगा कर्मी मानव श्रृंखला बनाकर विरोध जताया। झारखंड राज्य मनरेगा कर्मचारी संघ देवघर के द्वारा समाहरणालय परिसर के सामने एक दिवसीय धरना दिया गया। सामाजिक दूरी का पालन करते हुए झारखंड राज्य मनरेगा कर्मचारी संघ ने सरकार को चेतावनी दी है कि अगर उनकी मांगे पर विचार नहीं किया जाता तो सरकार को एक उग्र आंदोलन का शिकार होना पड़ेगा। चतरा के निरंजना नदी में बहने से दो की मौत। चतरा जिला के हंटरगंज में निरंजना नदी में आई बाढ़ में बहने से दो लोगों की मौत हो गई है। दोनों बुधवार को बहे थे, लेकिन उनका शव गुरुवार को नदी में तैरता मिला है। बता दें कि मृतकों में एक महिला जबकि दूसरा पुरुष है। जेई और नीट परीक्षा के लिए छात्रों को परीक्षा केंद्र तक पहुंचाएगी झारखंड सरकार। झारखंड सरकार जेई और नीट परीक्षा का भले ही विरोध कर रही हो, लेकिन सरकार ने यह पहल की है कि पहले से निर्धारित परीक्षाओं के लिए छात्रों को कोई कठिनाई नहीं होने दी जाएगी। 6 सितंबर को एनडीए की परीक्षा, एनडीए एग्जाम पहले से निर्धारित है और इसमें छात्रों को किसी प्रकार की कठिनाई न हो, यह सुनिश्चित किया जा रहा है। परिवहन विभाग इसके लिए प्रस्ताव तैयार कर चुका है और शीघ्र ही सभी जिला परिवहन पदाधिकारियों के इस संदर्भ में आदेश भेज दिया जाएगा। पुलिस मेंस एसोसिएशन विवाद, डीजीपी तक पहुंची शिकायत। झारखंड पुलिस के सत्तर हजार से अधिक जवानों की प्रतिनिधित्व करने वाली झारखंड पुलिस मेंस एसोसिएशन में एक भोज को लेकर विवाद गहराता जा रहा है। बुधवार को एसोसिएशन के महामंत्री रमेश उरांव ने डीजीपी एमवी राव को पत्र लिखकर एसोसिएशन के विवाद की जानकारी दी है। सितंबर से शुरू हो सकती है बस सेवा, ग्रामीण विकास मंत्री। झारखंड में बस सेवा शुरू करने पर ग्रामीण विकास मंत्री आलमगीर आलम ने बड़ा बयान दिया है। उन्होंने कहा है कि सितंबर के महीने में राज्य में बस सेवा शुरू करने पर विचार किया जाएगा। उन्होंने कहा कि सितंबर में केंद्र सरकार से नई गाइडलाइन आ जाएगी, इसके बाद बस चलाने पर विचार किया जाएगा। एनटीपीसी व कोल परियोजनाओं में नब्बे प्रतिशत स्थानीयों को मिलेगा काम, मंत्री। झारखंड के श्रम नियोजन एवं प्रशिक्षण मंत्री सत्यानंद भोक्ता ने कहा है कि सीसीएल एवं अन्य परियोजनाओं में चतरा जिला के ही नब्बे प्रतिशत मजदूरों को रोजगार उपलब्ध कराया जाएगा। दस प्रतिशत ही बाहरी लोगों को सीसीएल परियोजना में रोजगार मिल सकेगा।
कोचिंग सेंटर खोलने की मांग को लेकर ज्ञापन सौंपा। देवघर जिला कोचिंग एसोसिएशन के सदस्यों ने गुरुवार को देवघर डीसी से मुलाकात कर ज्ञापन सौंपा। इस मौके पर एसोसिएशन के अध्यक्ष ललन मिश्रा ने कहा है कि पिछले पाँच महीने से कोचिंग संस्थान बंद हैं। वहीं दूसरी ओर सरकार द्वारा कोई राहत पैक की घोषणा नहीं की गई। अपनी विफलता छुपाने के लिए विरोध की भाषा बोल रहे हेमंत सोरेन, दीपक प्रकाश। भाजपा के झारखंड प्रदेश अध्यक्ष एवं सांसद दीपक प्रकाश ने मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन के बयान पर तीखी प्रतिक्रिया देते हुए कहा कि हेमंत जी ने सत्ता के लिए दिल्ली और पटना के दरबार में राज्य की अस्मिता को गिरवी रख दी है। उन्होंने गुरुवार को कहा कि हेमंत सोरेन उस जहाज़ की मरम्मत कर रहे हैं जिसमें छिद्र ही छिद्र है। जिस कांग्रेस की भाषा को ये बल दे रहे हैं, उनके घर में लगी आग बुझाने का नाम नहीं ले रही। कहा कि अपने वजूद के लिए कांग्रेस ने क्षेत्रीय दलों को मोहरा बना दिया है। अधिक से अधिक कृषि तकनीकी के उपयोग से बेहतर होगी किसानी, पलामू उपायुक्त। पलामू उपायुक्त शशि रंजन ने कहा कि जिला के किसान भाई अधिक से अधिक कृषि तकनीक को अपनाकर आर्थिक रूप से मज़बूत हो सकते हैं। उन्होंने कहा कि आज के ज़माने में किसानों को भी अपने उत्पाद की गुणवत्ता बाज़ार की मांग के अनुरूप रखना होगा। भारी वाहन चालकों ने डीएल नवीकरण ट्रेनिंग सर्टिफिकेट पर जताई आपत्ति। केंद्रीय मोटर वाहन नियम में बदलाव के तहत पिछले दिनों भारी वाहन के चालकों को ड्राइविंग लाइसेंस लेने के लिए ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट ऑफ़ सर्टिफिकेट अनिवार्य कर दिया गया है। इस पर बस संचालकों ने आपत्ति जताई है। उनका कहना है कि नए ड्राइवर के लिए यह ठीक है, लेकिन जो 15 से 20 साल से बस ट्रक चला रहे हैं, उनके लिए यह व्यवस्था लागू करना कमाई का एक जरिया बनाया गया है। डिजिटल कंटेंट तैयार करने के लिए शिक्षकों की होगी ट्रेनिंग। राज्य के सरकारी स्कूलों के बच्चों के डिजिटल कंटेंट तैयार करने के लिए शिक्षकों की ट्रेनिंग होगी। स्कूली शिक्षा और साक्षरता विभाग ने पीरामल फाउंडेशन को ऑनलाइन प्रशिक्षण कराने की ज़िम्मेदारी दी है। सप्ताह में तीन दिन दो दो घंटे शिक्षकों को ऑनलाइन प्रशिक्षण देना होगा। झारखंड शिक्षा परियोजना परिषद ने इसको लेकर सभी जिला शिक्षा पदाधिकारी और जिला अधीक्षकों को निर्देश जारी कर दिया है। सैनिकों के बच्चों को 90 प्रतिशत अंक लाने पर बीस हज़ार प्रोत्साहन राशि। राज्यपाल राज्यपाल द्रौपदी मुर्मू ने गुरुवार को वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से सैनिक कल्याण बोर्ड की चौदहवीं राज्य प्रबंधन कमेटी की बैठक की। उन्होंने इस दौरान बोर्ड की परीक्षा में 90 प्रतिशत से अधिक अंक लाने वाले सैनिकों के संतानों को बीस हज़ार रुपये और पचासी से नब्बे प्रतिशत अंक तक लाने वाले बच्चों को पंद्रह हज़ार प्रोत्साहन राशि देने का निर्देश सैनिक कल्याण बोर्ड को दिया है। पुलिसकर्मी सही तरीका से नहीं कर रहे फेस मास्क का इस्तेमाल। सीआईडी मुख्यालय में लगातार कोरोना संक्रमण फैल रहा है। सीआईडी के एसपी ने इस संबंध में नए आदेश जारी किए हैं। आदेश में बताया गया है कि कोरोना संक्रमण के बावजूद पुलिसकर्मी फेस मास्क का सही तरीके से इस्तेमाल नहीं कर रहे हैं। साथ ही सोशल डिस्टेंसिंग का पालन भी नहीं हो रहा है। सीआईडी मुख्यालय में लगातार पुलिस अफसरों और कर्मियों में पॉजिटिव पाए जाने पर चिंता ज़ाहिर की गई है। धन्यवाद।
यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों को व्हाट्सएप, फेसबुक, ट्विटर, इंस्टाग्राम पर शेयर करें। आप कमेंट में अपना सुझाव दे सकते हैं। Thank you.